गुड मॉर्निंग क्लास टेन आज हम लोग रामधारे सिंह दिनकर जुरादा रचित परुष और सर्प नामक कविता को पढ़ेंगे रामधारे सिंह दिनकर का जन्म तेज सितंबर 1908 इंशियों को हुआ और उनकी मृत्तिय 24 अप्रेल 1974 इसवी को हुआ प्रस्तुत पंक्तियों में रामधारे सिंह दिनकर जी महाभारत के उस भयावन इस्थिती को व्यक्त कर रहे हैं जहां कोरों और पांड़ों एक दूसरे से महाभारत का युद कर रहे हैं, कहां कर रहे हैं? कुरुषेतर के मैदान में तो यहां वह बोल रहे हैं कि कैसे अरजुन और कर्ण दोनों ही पुन्ती पुत्रे थे दोनों ही एकी माता के पुत्रे थे और दोनों भाई थे लेकिन अरजुन पांडों के तरफ से थे और जो कर्ण थे वहां करों के उधर से लड़ रहे थे दोनों एक दूसरे के विरोध मे तो यहाँ पे वो बोला जा रहा है कि गत्वर गैरे सुखर भुदर से लिए रख्तरंजित करी तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो सेशनाग है सेशनाग को हमारे धर्म में बोला जाए कि वो पाताल वूत में रहते हैं और वही हमारे पृत्वी की रक्षा किये हुए है तो यहां पे अब गुधर मतलब होता है कि प्रित्वी को धारन करने वाले भगवान शेशनाग तेहां बोला जा रहा है कि काल और प्रित्वी को धारन करने वाले भगवान शेशनाग गूम से सने हुए सरीरों को मानों बल पूर्वक सेधी से छीड़ी से छीड़ कर लिये जा बहुत पल पल पर भैना गर्जना करके एक घुत्रे से युद्धु कर रहे हैं। दोनों ही यानि कि अर्जुन और कर्ण धनुष चलाने की कला में रण पुशल सब चीज में बहुत ही समान है। दोनों एक समान हुट से सक्तिशालिय और सामार्थ्यवान है। दोनों रण बाकुरे मतलब दोनों रण में लड़ने वाले एक दुसरे पर अठुप सक्तियों का प्रियोग कर रहे हैं। रण में दोनों ये थाओ के युद्ध के कारण अपनी विष्टी यानि आग की वर्षा भी वो रही है। कोई किसी को हरा नहीं पा रहा। दोनों एक दुसरे पर भारी पड़ रहे हैं। अब आप लोग प्रसुत पंक्यों की सब इस्तार व्याठ्या करेंगे। थैंक्यू बच्चों अब आपने हुजे अपना हुम्रक नीचे दिएगा इमेल आड्रिस पे अगले दीन दोपार एक बच कर 40 मियाठ केंदा सेंड करोगे।